चलो बेटा, तो हम आगे हम तो कि जो हमने सेट पढ़ लिए, सबसेट देख लिया, यूनिवर्सल सेट देख लिया, तो उसको हमें रिप्रेजेंट कैसे करना है, ठीक है, डायग्राम के थ्रू, तो उसको हम लर्न करेंगे, जिसको बोलते हैं हम वेन डायग्राम। तो बहुत सिंपल सा फंडा है, तो कि जो यूनिवर्सल सेट यू है उसको हमें ऑलवेज रेक्टेंगल या स्क्वायर, जो स्क्वायर है उससे दिखाना है, और कोई भी सेट है तो उसको हमें सर्कल से दिखाना है। लेकिन आपको ऐसे रिप्रेजेंट करना है कि जो आपका डेटा हो वो आप डायग्राम से भी रीड करें तो भी दोनों का मीनिंग सेम होना चाहिए। कैसे, तो देखते चलो। मान लेते हैं कि यहाँ पे हम एक यू ले लेते हैं जिसके अंदर one two three four five six seven और एट है। कोई सेट ए लेते हैं जिसके अंदर है one two three and four. कोई सेट बी लेते हैं जिसके अंदर है फोर फाइव एंड सिक्स, और कोई सेट सी ले लेते हैं तो कि जिसके अंदर है फाइव और सिक्स। तो अभी आपको इसको डायग्राम के थ्रू कैसे दिखाना है, तो कि बहुत सिंपल सा फंडा है कि यहाँ पे आपको दिख रहा है कि बी सबसेट ऑफ सी है, फाइव सिक्स उसके अंदर आया हुआ है, तो sorry C subset of B है, तो हमें उसको भी डायग्राम, जो डायग्राम है हमारा उसके अंदर अच्छे से मेंशन करना है। तो कैसे मेंशन करेंगे देखो, तो ये हमारा यू बन गया, ठीक है। इसके अंदर एक सेट हम ए बना देते हैं और दूसरा सेट बी बना देते हैं, ओके। अब आप ध्यान से देखोगे तो आपको पता चलेगा तो कि मैंने इन दोनों में कॉमन पोर्शन क्यों लिया, तो कि आपको पता होना चाहिए जो फोर है दोनों में कॉमन है, तो ये जो फोर है दोनों में कॉमन वाले एरिया में दिखना चाहिए, जो बी में भी आ रहा है और ए में भी आ रहा है, ठीक है। वैसे ही हम आगे बढ़ेंगे तो कि बी के अंदर और क्या है, तो कि पहले सी की बात करते हैं, तो सी बी के अंदर आया हुआ है, तो मैं ऐसे सी को दिखा दूँ कि जिसके अंदर क्या है फाइव और सिक्स, ओके। तो फाइव सिक्स अब मैं देखूँ तो बी के अंदर भी है, सी के अंदर भी है, दिख रहा है कि बी के अंदर सी आया हुआ है, दैट्स वाई उसका मतलब क्या होगा कि जो सी है वो बी का सबसेट है, ओके। फोर दोनों में कॉमन है तो कॉमन दिख रहा है, बाकी क्या है ए के अंदर, तो ए के अंदर बाकी वन टू थ्री है। अब आप देखो तो कि one two three four five six तो आ गया, और क्या है यू के अंदर सेवन और एट, तो सेवन और एट को मैं बाहर दिखा दूँ तो इससे पूरा फंडा आपको क्लियर हो जा रहा है कि यू में लूँगा तो उसके अंदर क्या आता है वन से एट आ रहा है, ए के अंदर one two one two three four आ गया, बी के अंदर फोर फाइव सिक्स आ गया, सिर्फ सी के अंदर फाइव सिक्स आ गया। तो मैं यहाँ से देखूँ या इसको देखे बिना डायरेक्टली डायग्राम देखूँ तो दोनों का मतलब सेम होना चाहिए। चलो नेक्स्ट देखते हैं।
चलो, तो अब सबसे इम्पोर्टेंट फंडा जो है, जिसमें से ज़्यादा से ज़्यादा आपके क्वेश्चन बनने वाला है, जो ज़्यादा से ज़्यादा फ्यूचर में यूज़ आने वाला है, वो types of the set operation है। तो उसमें, उसके अंदर पहला जो ऑपरेशन है यूनियन ऑपरेशन है। तो यूनियन का मतलब क्या है, तो कि जो नाम है वैसा ही इसका काम है कि इसमें क्या करना है कि दो सेट को मर्ज करना है, ठीक है। तो इसकी डेफिनेशन कैसे है, तो कि इसको हम ऐसे याद रख सकते हैं कि all the element of the set A and set B and both. तो मतलब कि हम पहले एक एग्जाम्पल सेट कर ले तो आपको अच्छे से आइडिया है। मान ले कि ए के अंदर वन टू थ्री एंड फोर है, बी के अंदर थ्री फोर फाइव सिक्स है, ठीक है। तो इसका सिंबल ऐसा है ए यूनियन बी, ओके। तो ए यूनियन बी के अंदर क्या आएगा, तो कि ए यूनियन बी के अंदर दोनों में जो भी है वो सब कुछ हमें ले लेना है। मतलब ए में है वो भी लेना है, बी में है वो भी लेना है, और दोनों में जो है वो भी हमें लेना है। तो क्या होगा, चलो तो वन टू थ्री फोर। अब बी की बारी तो कि रिपीटेशन की कोई जरूरत नहीं है, क्या लिख देंगे फाइव और सिक्स। आई बात समझ में? तो इसको डायग्राम के थ्रू दिखाएंगे तो कैसे होगा, देखो तो ऐसे हम दिखा सकते हैं कि यहाँ पे ए ले लिया, यहाँ पे बी ले लिया, कॉमन वाले पहले इसमें लिख दो थ्री एंड फोर, ओके। फिर तो यहाँ पे क्या आएगा वन एंड टू, यहाँ पे क्या आएगा फाइव एंड सिक्स। तो ये जो पूरा सेक्शन है एक इसका डायग्राम हो गया ए यूनियन बी का। आई बात समझ में? तो इन शॉर्ट कि दोनों में जो भी है कोई बाकी रहना चाहिए नहीं, इसके लिए हम नोटेशन यूज करते हैं और। तो और का मतलब वैसे भी ये होता है ना कि ए में हो तो भी चलेगा, बी में हो तो भी चलेगा अदरवाइज, और दोनों में है तो भी चलेगा, ठीक है। तो ए यूनियन बी है, इसकी थोड़ी प्रॉपर्टीज हम लर्न करते हैं, क्या है इसकी प्रॉपर्टी देखो। तो A union B equal to हम लिख सकते हैं बी यूनियन ए, मतलब कि इसमें सीक्वेंस का कोई वैल्यू नहीं है, इसको रिवर्स लिख दो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी देखते हैं, ए यूनियन ए करेंगे हम तो उसका मतलब क्या होगा, तो कि दोनों में तो सेम ही आंसर आने वाला, तो आंसर क्या आएगा, ए आएगा। उसके बाद अगर हम देखें कि ए यूनियन कैपिटल यू करते हैं, ए और यू दोनों में क्या आएगा, तो कि यू आप लिख दो तो ए को लिखने की जरूरत नहीं, क्योंकि आपको पता है ए जो है यू का सबसेट है, तो यहाँ पे आंसर क्या आएगा, यू. ओके, ऐसे ही लास्ट प्रॉपर्टी देखते हैं कि ए यूनियन अगर हम फाइव करेंगे तो क्या आएगा, ए। तो इन शॉर्ट आपको समझ में आ गया, अगर हम सबसेट वाला केस ले रहे जैसे कि ए सबसेट बी है, तो इसका मतलब है ए बड़ा है, सॉरी बी बड़ा है और ए छोटा है, तो ए के अंदर बी आया हुआ है, देखो ऐसा होगा, बाहर बी है उसके अंदर क्या आया हुआ है, ए आया हुआ है, तो इसको यूनियन ले तो हम बी को ले ले तो ये अपने आप कवर हो जाएगा। तो इस केस में ए यूनियन बी का जो आंसर है वो क्या आएगा, तो कि इसका आंसर क्या आएगा, बी। तो यूनियन का मतलब है जो बड़ा पोर्शन है सबसेट वाले केस में वो हमें लेना है।
चलो और भी हम प्रॉपर्टी की बात करें तो हम ऐसा भी लिख सकते हैं कि ए ऑलवेज सबसेट होगा ए यूनियन बी का, क्योंकि अगर आप ए यूनियन बी पूरा ले रहे हो तो ए ऑलरेडी उसके अंदर आ ही जाएगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट देखते हैं। तो इंटरसेक्शन ऑफ द सेट, तो इंटरसेक्शन में क्या लेना है, तो उसमें दोनों में कॉमन है वही सिर्फ लेना है, उसके अंदर और आ रहा था यूनियन में, यहाँ पे एंड आएगा। एंड हम कहाँ पे यूज करते हैं कि जहाँ पे दोनों में कॉमन होता है, तो इसको हम एंड से दिखा सकते हैं। ओके, वही एग्जांपल से लर्न करते हैं कि ए इंटरसेक्शन बी क्या होता है, इसका उल्टा you symbol हो जाएगा। तो A equal to one two three and four ले लेते हैं, बी इक्वल टू क्या लेंगे, three four five and six. Okay, तो क्या होगा देखो ध्यान से, तो कि अब हम ए इंटरसेक्शन बी फाइंड करेंगे तो सिंपल बात की इसको हम याद रख सकते हैं कि कॉमन, क्या याद रख सकते हैं, दोनों में जो कॉमन है वही हमें ले लेना है। तो दोनों में कॉमन क्या है, थ्री फोर थ्री फोर, तो इसका इंटरसेक्शन क्या आ गया, थ्री फोर। फिगर की बात करते हैं हम डायग्राम की, तो ए है, ये बी है, यहाँ पे थ्री फोर कॉमन है, यहाँ पे वन टू है, यहाँ पे फाइव सिक्स है। तो जो इतना एरिया है हमें क्या दिखाता है, ए इंटरसेक्शन बी। ओके बेटा, चलो तो इसको हम प्रॉपर्टीज सारी डिटेल में पढ़ते हैं कि इसकी क्या क्या प्रॉपर्टीज है। तो पहले तो इसमें के अंदर, इसके अंदर भी सीक्वेंस से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ओके चलो देन उसके बाद देखें कि A intersection B, B intersection A, फिर ए इंटरसेक्शन अगर हम ए करें तो आंसर क्या आएगा, ए, क्योंकि दोनों में तो कॉमन ए ही होगा ना, खुद के खुद के साथ कंपैरिजन करेंगे हम तो। उसके बाद अगर हम बात करें कि ए इंटरसेक्शन यू, ठीक है, कैपिटल यू जो यूनिवर्सल सेट है, तो उसके अंदर क्या होगा, तो कि उसके अंदर आंसर ए आएगा, क्योंकि छोटा कौन है ए, कॉमन कौन है ए। तो हम सबसेट वाला केस भी यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं, जैसे कि ए सबसेट बी दिया हुआ है, वही केस की बात कर रहे हैं कि इसके अंदर ए आया हुआ है, यहाँ पे क्या दिया है बी। ओके, तो इसके अंदर कॉमन पोर्शन हाईलाइट करें तो ए दोनों में आया हुआ है, बी दोनों में आया हुआ नहीं है, तो यहाँ पे छोटे वाला पोर्शन आएगा। तो इस केस में ए इंटरसेक्शन बी अगर हम करेंगे तो आंसर क्या आएगा, ए। बाकी प्रॉपर्टीज हम देखें तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि ए इंटरसेक्शन बी जो है ये कॉमन वाला पोर्शन वो सबसेट है किसका, ए का भी, और ए इंटरसेक्शन बी सबसेट है किसका, बी का भी, क्योंकि ये पोर्शन दोनों में आया हुआ होता है। ओके चलो क्लियर है। तो यूनियन के अंदर हमें दोनों में जो भी है सब ले लेना है, लेकिन इंटरसेक्शन के अंदर दोनों में जितना कॉमन है सिर्फ उतना ही लेना है।
नेक्स्ट देखते हैं बेटा। चलो तो यहाँ पे एग्जाम्पल दिए जिससे आपको अच्छे से आइडिया आ जाएगा कि यूनियन क्या है, इंटरसेक्शन क्या है। और इस एग्जाम्पल के पीछे वाले एग्जाम्पल में यहाँ पे यूनियन बोला है तो पीछे इंटरसेक्शन भी बोला है, तो हम दोनों साथ में फाइंड करते जाएंगे। तो देखो एग्जाम्पल ट्वेल्व के अंदर हमें क्या दिया है, तो कि ए दिया हुआ है और बी दिया हुआ है, तो आपको दोनों को मर्ज कर देना है। तो ये यूनियन बी क्या हो जाएगा देखो, तो कि two four six eight, six eight आ गया तो वापस नहीं लिखना है, टेन और ट्वेल्व। अब साथ साथ में ए इंटरसेक्शन बी भी लिख देंगे, क्या आएगा बोलो बोलो जल्दी, तो कि दोनों में कॉमन क्या है, सिक्स एट और सिक्स एट, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं थर्टीन, तो कि उसमें ए ई आई ओ यू और ए आई यू दिया है, तो आपको पता है कि ए यूनियन बी क्या आएगा, तो कि ए ई आई ओ यू। अब तो कि इसमें कुछ बाकी नहीं रहा, तो ऐसा क्यों हो रहा है, तो सिंपल सी बात है कि आप देख रहे हो कि बी सबसेट ऑफ क्या है, ए, ठीक है। तो बी सबसेट ऑफ ए है, तो सीधी सी बात है कि यहाँ पे क्या होगा, तो कि जो बड़ा वाला पोर्शन है यूनियन में आएगा। अब अगर हम इंटरसेक्शन भी साथ में लिख दे तो कौन सा छोटा वाला पोर्शन, मतलब कि बी आएगा, तो इसका आंसर ए आ रहा है। और यहाँ पे क्या आएगा, ए आई यू, तो यहाँ पे आंसर क्या आएगा, बी। क्लियर। तो हमने जो प्रॉपर्टी पढ़ी थी उसका भी यहाँ पे आपको एग्जाम्पल मिल गया। चलो फोर्टीन वाला सम देखते हैं, इसके अंदर भी हम दोनों फाइंड कर देंगे। तो यहाँ पे क्या बोला है, तो कि कोई एक सेट एक्स है जिसके अंदर राम, गीता और अकबर है, दूसरा कोई सेट वाई है जिसके अंदर गीता, डेविड और अशोक है। तो आपको एक्स यूनियन वाई फाइंड करना है, तो क्या होगा, तो कि दोनों को मर्ज कर देना है, तो राम, गीता, अकबर और इसके बाद क्या आएगा, डेविड और अशोक। क्लियर। और अगर मैं एक्स इंटरसेक्शन वाई की बात करूं तो उसमें दोनों में कॉमन क्या आएगा, गीता। क्लियर है? ओके, तो बहुत आसान सी चीज़ है कि इतना ही याद रखना है कि यूनियन मतलब मर्ज करो, इंटरसेक्शन मतलब कॉमन निकालो, दैट्स इट। चलो और एक हम आगे टॉपिक पढ़ते हैं कि जो टाइप से वो थर्ड टाइप हम ले सकते हैं कि यहाँ पे क्या दिया है, डिफरेंस ऑफ द सेट। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि इसको हम ए माइनस बी से दिखाएंगे। ओके, तो डिफरेंस मतलब यहाँ पे कोई आपको सब्सटीट्यूशन नहीं करना है, क्या करना है देखो, तो इसको एग्जांपल के थ्रू ही पढ़ेंगे हम कि ए मान लेते हैं कि one two three and four है, बी वही एग्जाम्पल रहे, कि थ्री, फोर और फाइव। चलो, तो ए माइनस बी का मतलब होगा कि ए में से आपको क्या माइनस करना है, दोनों में जो कॉमन है वो। आई बात समझ में? तो अगर हम ए में से दोनों में से कॉमन है माइनस कर दे तो दोनों में कॉमन क्या है, थ्री फोर, ओके। तो इसका आंसर क्या आएगा, तो कि इसका आंसर आ जाएगा वन एंड टू। और ये यहाँ पे दोनों का आंसर अलग आता है। अगर हम बी माइनस ए की बात करें तो सेम फंडा क्या होगा, B minus A intersection B. उसका मतलब तो कि यहाँ पे क्या कॉमन अकेला बचेगा, फाइव, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखना है कि A minus B does not equal to B minus A होगा, क्योंकि ये दोनों में इक्वल आंसर आएगा नहीं। फिगर की बात करते तो क्या होगा, देखो तो ए है, ए बी है और ए क्या है, ए इंटरसेक्शन बी। अब तो समझ में आ रहा है ना। तो हमें क्या करना है, तो कि ये पूरा ए है उसमें से ए इंटरसेक्शन बी माइनस कर देना है। तो सिर्फ इतना जो पोर्शन आएगा उसको मैं बोल सकता हूँ कि ये क्या है, ए माइनस बी, ओके। और यहाँ पे आप देखो तो इतना जो पोर्शन आएगा तो उसको मैं बोल सकता हूँ कि ये क्या है, बी माइनस ए, ओके। तो इसमें से हम एक प्रॉपर्टी ऐसे भी डिराइव कर सकते हैं कि A union B equal to A minus B union B minus A union A intersection B. तो कि तीन पार्सन भेगे किए कि ए माइनस बी सिर्फ इतना, बी माइनस ए सिर्फ इतना और बीच में ए इंटरसेक्शन बी। चलो तो हमें ए माइनस बी और बी माइनस ए फाइंड करना है, तो कैसे फाइंड करेंगे देखो, तो ए और बी तो हमें दिया हुआ है, तो ए माइनस बी, तो पहले हमें क्या करना है कि दोनों में कॉमन क्या है वो यहाँ पे हाईलाइट करते तो कि टू दोनों में है, यस, फोर दोनों में है, यस, सिक्स दोनों में है। तो अब फटाफट आंसर मिल जाएगा। बाकी क्या रहा है ए के अंदर, तो कि ए के अंदर वन थ्री फाइव रहेगा। बी माइनस ए की बात करते तो बी के अंदर बाकी क्या रहा, तो कि बी के अंदर सिर्फ एट बाकी रहा। That's it, है ना एकदम आसान। ओके बच्चों, चलो नेक्स्ट देखते हैं। तो कि नाइनटीन वाले एग्जाम्पल में भी ऐसा है कि आपको यहाँ पे ए आई ओ यू और ए आई के यू दिया है, तो we minus B और बी माइनस we find करना है। तो देखो हम we minus B की बात कर दे तो क्या करेंगे, तो कि पहले दोनों में से कॉमन फाइंड कर लो, तो कि दोनों में ए है यस, फिर आई है यस, फिर क्या है यू है, तो इतना कॉमन है। तो अब सिंपल है कि वी में और क्या बचेगा, तो कि वी के अंदर ओ बचा है और बी माइनस we की बात करेंगे तो बी में और क्या बचेगा, के बचा हुआ है, सिंपल। ओके, अब ए एक्सरसाइज का क्वेश्चन मैंने डाला हुआ है, बाकी क्वेश्चन तो बहुत ही आसान है तो आप खुद भी कर सकते हो, लेकिन ये वाला क्वेश्चन थोड़ा ट्रिकी है। तो देखो क्या करना है यहाँ पे, तो आपको यहाँ पे बोला है कि if R is the set of the all real number and the Q is the set of the rational number, then the what is the R minus Q। तो अच्छे से समझो कि आर क्या दिखा रहा है, तो कि आर सब कुछ दिखा रहा है, ओके, ऑल रियल नंबर है। क्यू के अंदर कैसे है, तो कि रेशनल नंबर, मतलब कि जो पी बाई क्यू फॉर्मेट वाले ऐसे नंबर है, ठीक है। तो अगर आप ध्यान से नंबर सिस्टम आपने पढ़ी होगी तो आपको पता होगा कि Q plus Q dash equal to R आता था, Q plus Q dash equal to क्या आता था, आर, जहां पे क्यू डैश क्या है, इरेशनल नंबर है, ओके। तो यहाँ पे इरेशनल नंबर जो है, ठीक है, वो भी मर्ज होके आर बनता था। तो सीधी बात है कि आर के अंदर क्यू भी है और क्यू डैश भी है, ठीक है। तो हम अगर आर माइनस क्यू करें तो कि आर के अंदर क्या था, क्यू प्लस क्यू डैश था और माइनस क्यू, तो दोनों में क्यू क्यू कॉमन है, तो बाकी क्या बचेगा, क्यू डैश। तो इसका ऐसे ही आंसर आपको पता होना चाहिए, एमसीक्यू में ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं, ओके। चलो नेक्स्ट देखते हैं बेटा। चलो तो यहाँ पे एक नया टाइटल हम पढ़, पढ़ने वाले हैं, डिसजॉइंट सेट। तो डिसजॉइंट का मतलब है कि दोनों में कुछ भी कॉमन होना चाहिए नहीं, उस सेट को हम क्या बोलेंगे, डिसजॉइंट सेट। मतलब कि ए इंटरसेक्शन बी क्या होना जाना चाहिए, फाइव, ओके। तो कि इसकी फिगर भी हम बनाए तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि दोनों सेट डिफरेंट होने चाहिए, कुछ भी टच होना चाहिए नहीं, तो इसको हम क्या बोल सकते हैं, डिसजॉइंट सेट। आई बात समझ में? ओके। तो एग्जाम्पल से लर्न करते हैं। मान लो, मान लो कि ए है वन टू थ्री और बी है फोर फाइव, तो सीधी सी बात है इन दोनों को हम क्या बोल सकते हैं, डिसजॉइंट सेट, क्योंकि इन दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है। तो डिसजॉइंट का मतलब क्या है, कुछ भी कॉमन नहीं, सबको हम वापस याद करते हैं, ठीक है। यूनियन का मतलब क्या है, मर्ज करना, क्या याद रखना है, मर्ज करना, ओके। इंटरसेक्शन का मतलब क्या है, कॉमन निकालना, ओके। माइनस का मतलब क्या है, तो कि ए में से दोनों माइनस और बी माइनस ए दिया है तो बी में से दोनों माइनस। और अब हमारे डिसजॉइंट, तो डिसजॉइंट का मतलब क्या है कि कुछ भी कॉमन होना चाहिए नहीं। तो छोटे छोटे वर्ड से आप एक एक वर्ड के अंदर पूरा ऑपरेशन याद रख लो तो फटाक से पूरी थियरी आपको याद हो जाएगी। तो अब ये एग्जाम्पल हमें दिए हुए, हमें चेक करना है कि डिसजॉइंट है कि नहीं। तो देखो फर्स्ट ऑफ ऑल क्या दिया है कि टू थ्री फोर और यहाँ पे थ्री सिक्स, तो आपको पता है कि थ्री दोनों में कॉमन है, तो सीधी सी बात है डिसजॉइंट नहीं है।
ओके, फिर ए ई आई ओ यू, तो यहाँ पे भी दिख रहा है कि ये दोनों में कॉमन आ रहा है, तो दैट्स वाई ये भी डिसजॉइंट नहीं है। ओके, अब टू सिक्स टेन और थ्री इलेवन फिफ्टीन, तो इन दोनों में आप चेक कर सकते हो कुछ भी कॉमन नहीं है, तो दैट्स वाई इंटरसेक्शन कितना होगा फाइव, तो ये डिसजॉइंट हो जाएगा। Two six ten three seven eleven, ये भी डिसजॉइंट हो जाएगा क्योंकि कोई भी कॉमन नंबर आ रहा नहीं, कोई कॉमन मेंबर आ रहा नहीं, तो बहुत ही आसान है डिसजॉइंट सेट। चलो अब बारी आती है कॉम्प्लीमेंट ऑफ सेट। तो कॉम्प्लीमेंट ऑफ द सेट के अंदर क्या है, तो अच्छे से समझो, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे माइनस में थोड़ा ट्रिकी था, ऐसे ये यहाँ पे, तो कॉम्प्लीमेंट का मतलब है कि ए डैश, तो ए डैश का मतलब है you minus ए, इसका मतलब है कि ए के अलावा जितने भी मेंबर है यू के, वो सारे हमें इन्वॉल्व करने। कैसे, तो देखते हैं। मान लेते कि ये ए है, तो ए के अलावा जो भी पोर्शन है, मतलब कि बाहर वाला जो पोर्शन है उसको हम बोल सकते हैं ए डैश। ओके, तो यहाँ पे ए जो पोर्शन है उसको हम क्या बोलेंगे, ए डैश। क्लियर है? तो u माइनस ए हो जाएगा। एग्जाम्पल लेने की बात करें तो एग्जाम्पल से भी लर्न कर लेते, मान लेते कि ए के अंदर वन टू थ्री है तो वन टू थ्री अंदर आ जाएगा, और यू के अंदर one two three four and five है, तो अभी ऐसे फोर एंड फाइव यहाँ पे बाहर रहेगी, तो ए डैश के अंदर क्या आएगा, four and five. Okay, A के अलावा जो भी पोर्शन है उसको हम बोलेंगे कॉम्प्लीमेंट। ठीक है, इसकी प्रॉपर्टी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो प्रॉपर्टी देखते हैं इसकी। तो फर्स्ट ऑफ ऑल प्रॉपर्टी है कि डबल डैश, एक बार ए डैश किया और वापस उसका डैश करेंगे तो इसका मतलब क्या हुआ, ए डैश मतलब बाहर वाला आ गया। ओके, फिर डैश करेंगे तो वापस क्या आ जाएगा, अंदर वाला, मतलब कि डबल डैश करने से प्रोसेस वही हो जाएगी, तो वापस क्या मिलेगा हमें, ए। इसके बाद वाली प्रॉपर्टी देखते हैं तो कि फाइव का डैश, फाइव मतलब क्या था, कुछ नहीं, तो उसके अलावा क्या बचेगा, सब कुछ, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, यू। वैसे ही देखते हैं यू का डैश, तो यू मतलब क्या था, तो कि यू मतलब क्या था, सब कुछ था ना, तो सब कुछ गायब कर दोगे, माइनस कर दोगे तो क्या बचेगा, कुछ नहीं, कुछ नहीं का मतलब क्या हो जाएगा, फाइव। चलो उसके बाद बात करते हैं हम्म, A dash U dash U dash. चलो तो ये मेन प्रॉपर्टी इसकी कवर हो गई। अब ऑपरेशन के साथ वाली प्रॉपर्टीज भी देख लेते हैं इसकी।
तो ए यूनियन ए डैश मतलब क्या हुआ, ए मतलब क्या है, अंदर वाला पोर्शन, ए डैश मतलब क्या है, बाहर वाला पोर्शन। दोनों को अगर मर्ज कर दो तो क्या बन जाएगा, तो सब कुछ बन जाएगा। मतलब क्या बनेगा यहाँ पे, यू ऐसे ही ए इंटरसेक्शन ए डैश करूंगा तो सीधी सी बात है ए और ए डैश वैसे भी एक दूसरे के अपोजिट है, मतलब कुछ भी कॉमन नहीं है, तो क्या आएगा फाइव। ये दोनों डिसजॉइंट सेट है, ठीक है। चलो फिर इसके अंदर जो द मॉर्गन मैथमेटिशियन था उसकी प्रॉपर्टीज देखते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट। याद हमें शॉर्टकट में इतना रखें कि you dash करो तो सॉरी यूनियन का डैश इंटरसेक्शन होगा और इंटरसेक्शन का डैश यूनियन होगा। तो मेन प्रॉपर्टी पढ़ते हैं द मॉर्गन की क्या थी, तो A union B all dash बोला है तो उसका मतलब क्या आएगा, A dash union sorry A dash intersection B dash. Union का क्या हो जाएगा, इंटरसेक्शन, ऐसे ही ए इंटरसेक्शन बी का डैश दिया है तो क्या हो जाएगा, A dash union B dash. Clear है? तो ये सारी प्रॉपर्टीज थी, ठीक है। चलो तो इस पे डिपेंडेंट सम जो है वो हम देखते हैं, बहुत ही आसान है, फट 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 हो जाएगा। चलो तो देखो यू आपको दिया हुआ है, ए आपको दिया हुआ है, तो आपको ए डैश फाइंड करना है। तो पहले देखो कॉमा यू जो है तो क्या है, one three five seven nine, उसके अलावा जो बचा वो आपका क्या हो जाएगा, ए डैश। क्लियर? ओके। अब यहाँ पे एक जनरल एग्जांपल दिया कि आपके इलेवेंथ क्लास की बात की है, तो कि यू क्या है, तो कि all the student of the class eleven, and A क्या है, तो कि ए ऑल गर्ल्स है। ओके, तो ए डैश क्या होगा, तो कि सीधी सी बात है ए डैश क्या बचेगा, बाकी ऑल बॉयज बचेंगे, सिंपल। चलो अब यहाँ पे हमें द मॉर्गन की प्रॉपर्टीज चेक करनी है, तो टुकड़ों टुकड़ों में काम करेंगे। पहले ए डैश फाइंड करते हैं, तो ए डैश क्या है, टू थ्री के अलावा सब कुछ, तो क्या आएगा one four five six. Okay चलो अब क्या फाइंड करते हैं, तो कि बी डैश फाइंड करते हैं, तो बी डैश क्या आएगा देखो, तो कि बी के अंदर क्या है थ्री फोर फाइव, उसके अलावा क्या आएगा वन टू और सिक्स। क्लियर है बेटा? चलो तो अब हमें क्या करना है, तो कि दोनों का इंटरसेक्शन लेना है, A dash intersection B dash. तो इन दोनों में कॉमन क्या आ रहा है, तो कि इन दोनों में कॉमन आ रहा है वन एंड सिक्स।
ओके, चलो अब हमें क्या फाइंड करना है, तो कि ए यूनियन बी, तो ए यहाँ पे दिया है, बी यहाँ पे दिया है, दोनों को मर्ज करेंगे तो two three four and five आ जाएगा। चलो अब हम फाइंड करते हैं ए यूनियन बी का डैश, तो डैश मतलब इसके अलावा जो भी बचता है, तो टू थ्री फोर फाइव के अलावा क्या बचेगा, वन एंड सिक्स। और इसका आंसर तो हमें पता ही है, A dash intersection B dash का आंसर हमें पता ही है, यहाँ पे क्या दिया है वन एंड सिक्स। तो इसका मतलब क्या हो गया, तो कि जो द मॉर्गन का रूल था वो प्रूव हो गया। ओके चलो, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट ये सम है, अच्छे से आपको समझना पड़ेगा। ऐसा सम है कि ये डायरेक्ट एमसीक्यू जेई में भी आ जाए, that's why मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया एक्सरसाइज से निकाल के। तो यू क्या दिया है, तो कि आपको यू दिया है कि ऑल ट्रायंगल, जितने भी ट्रायंगल है वो सारे किस में दिए रखे हैं हमें, यू के अंदर। ओके, तो अब क्या करना है, तो कि आपका सेट जो ए है वो ऐसा बोल रहा है एट लीस्ट वन एंगल 60 हो, ऐसा ट्रायंगल ए के अंदर आ रहा है। ओके, तो ध्यान से देखो कि एटलीस्ट का मतलब पहले अच्छे से समझो। एटलीस्ट का मतलब होगा कि एक 60 हो तो भी चलेगा, दो 60 हो तो भी चलेगा, और तीनों के तीन 60 है तो भी चलेगा। इसका मतलब ऐसा हुआ, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ध्यान से देखो तो डिफरेंट बोला है, तो मतलब एटलीस्ट वन एंगल 60 से डिफरेंट, मतलब कि एटलीस्ट वन एंगल 60 होना चाहिए नहीं। तो अब अच्छे से ये समझते हैं कि एक के अंदर क्या दिया है कि कोई एक 60 नहीं होगा तो भी चलेगा, दो 60 नहीं होंगे तो भी चलेंगे, या तीनों के तीन 60 नहीं है तो भी चलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं ध्यान से, तो मान लेते कि हम कोई एक एंगल 60 का लेते हैं, ठीक है। तो ऑब्वियस है इन दोनों को हम दूसरा ले सकते हैं, तो कि मान लो कि भाई इसको 40 ले लो, ओके, तो 100 हो गया, और इसको हम कितना ले लेंगे 80। तो ए जो है तो कि इसमें दो एंगल 60 नहीं है तो इसको हम ए बोल सकते हैं, ओके, एक ही एंगल 60 है, ठीक है। चलो दूसरा एक एग्जांपल लेते हैं कि इसमें दो हमने लिया, हम दो एंगल 60 लेने की सोच रहे हैं, तो जैसे मैं दो एंगल 60 लूँगा, ठीक है, तो ए अपने आप क्या हो जाएगा, तो कि ये अपने आप 60 हो जाएगा। तो इसका मतलब इसको हम ए डैश बोल सकते हैं ना, क्योंकि एक ही कंडीशन थी कि कोई एक तो 60 होना चाहिए नहीं, तो ए तो इसमें आएगा नहीं। अब तीसरे की बात लेते हैं, तो कि अब तो कि क्या एक सिक्सटी ले लिया, दो तो बने नहीं, अब कोई भी सिक्सटी हमें लेना नहीं है। तो मान लो कि इसको हम ले रहे ट्वेंटी, इसको हम ले रहे थर्टी, तो फिफ्टी हो गया, और इसको ले लेंगे वन थर्टी, तो वन एटी हो जाएगा तीनों के तीन। तो इसमें एक भी सिक्सटी नहीं है, तो ए भी ओबियस है कि किसके अंदर आएगा, ए के अंदर आएगा, ओके, क्योंकि तीनों के तीन नहीं है, ओके। और इसके अलावा हम कोई केस ही नहीं बना सकते क्योंकि ये दो केस का एक केस बन गया। तो ए ए है, ए ए है, तो बाकी क्या बचा ए डैश में, तो कि सारे एंगल सिक्सटी, तो ए डैश इक्वल टू क्या आएगा, इक्विलेटरल ट्रायंगल आएगा, ठीक है। यहाँ पे दिमाग ये चलाना था क्योंकि जैसे आप दो सिक्सटी लोगे तो तीन सिक्सटी अपने आप हो जाएगा, वरना तो क्या है कि एटलीस्ट वन बोला था तो फोर पॉसिबिलिटी थी, थी कि भाई कोई ना हो, एक हो, दो हो या तीन हो, ठीक है। लेकिन जो सेकंड वाली पोजीशन प्रॉपर्टी थी कि भाई दो हो तो दो में तीन अपने आप हो जाता था, तो ये दोनों मर्ज हो गई, तो टोटल तीन केस बने, तो इसमें दो केस अंदर आ रहे हैं, तो एक केस जो नहीं आ रहा वो बाहर रहेगा, तो वो आपका आंसर हो जाएगा। चलो मिसलिनियस के हम सारे सम करते हैं क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वन बाय वन। तो क्या बोला है देखो ध्यान से, तो क्या आपको बोला है तो कैटरेक्ट एंड ट्रैक्ट, ठीक है, तो ये दोनों इक्वल है कि नहीं, तो चलो एक को हम ए बता देते तो क्या आएगा, सी ए टी, रिपीट करना नहीं है, आर सी बी आ गया, टी भी आ गया, तो क्या आएगा सी ए टी आर हो जाएगा। अब बी की बात करते ट्रैक्ट की, तो T R A C, yes दोनों में सेम ही लेटर आ रहे, तो इसको हम बोल सकते हैं कि ये क्या है, ए इक्वल टू बी है, ओके। चलो नेक्स्ट देखते हैं हम, इसके सबसेट लिखने तो बहुत ही आसान काम है बेटा। चलो सबसेट का स्टार्टिंग कहाँ से होगा, फाइव, फिर सिंगल वाले कौन आएंगे, माइनस वन, जीरो और फिर वन। डबल वाले की बात करें तो क्या है, माइनस वन और जीरो, फिर क्या आएगा माइनस वन और वन, फिर सीक्वेंस के हिसाब से चलोगे तो कभी प्रॉब्लम नहीं आएगा, जीरो और वन। अब ट्रिपल की बात कर दे तो क्या हो जाएगा, minus one zero and one, counting one two three four five six, six plus two eight हो गए, तो टू रेस टू थ्री का आइडिया सच होना चाहिए, इसे आप क्रॉस चेक कर सकते हो, ओके। चलो तो इसके अंदर आपको बोला है कि इन दोनों में से कौन किसका सबसेट है, तो पहले तो हम इसको लिखना पड़ेगा। तो ए के अंदर इसको सेटिस्फाई करता होगा, तो क्या दिया है, तो कि इसके पार्सन क्या है कि ट्वेल्थ के एट आए, तो x minus six, x minus two, तो ए के अंदर क्या आएगा टू और सिक्स। बी के अंदर तो आपको दिया हुआ है, सी भी दिया है और डी भी दिया हुआ है, ओके।
तो पहले चेक करते ए किसका सबसेट है, तो सबसे छोटा डी की बात करते चलो। डी तो कि डी सबसेट ए लिख सकते हैं, ए के अंदर आया हुआ है। डी सबसेट बी लिख सकते हैं कि बी के अंदर भी सिक्स है। डी सबसेट सी भी लिख सकते हैं कि इसके अंदर भी सिक्स आएगा। ओके, अब उससे बड़ा कौन है, ए, तो ए किसके अंदर आया हुआ है, तो ये बी के अंदर भी आया हुआ है, ए किसके अंदर आया हुआ है, ए सी के अंदर भी आया हुआ है। अब बात करते हैं सी, तो सी किसके अंदर आया हुआ है, तो किस, सॉरी, अब बात करते हैं बी की, सी तो सबसे बड़ा है, ठीक है, तो बी किसके अंदर आया हुआ है, सी। तो इतने सबसेट वाले केस यहाँ पे बन रहे हैं। यस, सबसे इंपॉर्टेंट सम है कि ऐसे आपको ट्विस्ट करके पूछा जाएगा, सिर्फ प्रॉपर्टी पे आधार रखता है कि ये स्टेटमेंट सही है कि नहीं। तो बहुत ही ठीक है कि ध्यान दे के हम इसको सोल्व करेंगे। और इसमें देखो उल्टा सोचना है, जब ट्रू एंड फॉल्स वाले क्वेश्चन आए तो आपको ऐसा केस सोचना है कि ये फॉल्स हो जाए। कोई एक के लिए फॉल्स होगा तो स्टेटमेंट फॉल्स बोला जाएगा, लेकिन कोई एक के लिए सही होगा तो स्टेटमेंट सही बोला जाएगा नहीं। तो देखते हैं वन बाय वन। तो देखो फर्स्ट है कि x अगर a में आया हुआ है और a b में आया हुआ है तो x b में आया हुआ होगा। तो वन बाय वन हम सोल्व करते हैं। इसको पहले कॉपी कर लेते हैं, थोड़ा लंबा जाएगा दैट्स वाई. चलो तो फर्स्ट सोल्व करते हैं कि x belongs to a, तो मैं a को ऐसा ले रहा हूँ कि इसके अंदर x और y आए हुए, तो फर्स्ट कंडीशन सेटिस्फाई होगी कि x member जो है वो a के अंदर आया हुआ है। फिर दूसरी दी है कि पूरा का पूरा a जो है वो b के अंदर आया हुआ है, तो b को मुझे ऐसा लिखना पड़ेगा, बिलोंग्स टू मतलब विथ ब्रैकेट मुझे काम करना पड़ेगा, तो मुझे यहाँ पे ऐसा लिखना पड़ेगा। मान लो कि कोई एक्स्ट्रा z भी ले रहा हूँ, ओके। तो अब मैं कंडीशन सही बोल सकता हूँ कि ए जैसा दिखता था विथ ब्रैकेट बी के अंदर आया हुआ है। चलो उसके बाद हम बात करेंगे तो कि इससे अगर प्रूव होता है कि x belongs to be, तो नहीं, x b का मेंबर नहीं है, x y बंधे हुए है, जॉइंट में है, that's why x does not belongs to B होगा और ये आपका फर्स्ट स्टेटमेंट कैसा हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट के अंदर आपको क्या बोला है, A subset of B and B belongs to C, okay. तो पहले आगे की दो कंडीशन सेट करते हैं एग्जाम्पल के थ्रू। ए के अंदर हम ले लेते हैं वही एग्जाम्पल एक्स और वाई, और बी के अंदर सबसेट बोला है तो हमें दो ब्रैकेट करने की जरूरत नहीं, ऐसे लिख सकते हैं डायरेक्ट। चलो तो ए कंडीशन सेटिस्फाई हो गई कि ए सबसेट ऑफ बी। अब क्या बोला है, B belongs to C, C के अंदर जैसा बी दिख रहा है विथ ब्रैकेट वैसा ही चाहिए। बिलोंग्स टू मतलब कट टू कट ऐसा होना चाहिए, और एक्स्ट्रा हमने मान लो कि यहाँ पे ले लिया पी कोई मेंबर। ओके, तो ध्यान से देखो तो आपको पता चलेगा दोनों कंडीशन सेटिस्फाई, ए बी के अंदर सारे मेंबर है और बी एज इट इज यहाँ पे सिंगल मेंबर की तरह आया हुआ है। ओके, अब आपको पूछा है कि ए बिलोंग्स टू सी, तो ए बिलोंग्स टू सी आप नहीं बोल सकते क्योंकि एक्स और वाई अकेले आए हुए नहीं है, A does not belongs to C. ठीक है, एक्स वाई के साथ सिर्फ ब्रैकेट आया हुआ होता तो हम बोल सकते, लेकिन साथ में जेड है जो अलग हो सकता नहीं है, तो ये भी क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। चलो थर्ड की बात करते हैं अब। तो थर्ड के अंदर क्या बोला है, तो कि A subset of B, B subset of C. हाँ तो सब कुछ सबसेट है तो ये सही होगा, दैट्स वाई बोला कि ए सबसेट ऑफ सी। तो चलो इसमें एग्जांपल आप कोई भी लेके चेक करो हो ही जाएगा। इसके अंदर एक्स वाई ले लो, बी के अंदर में एक्स वाई जेड ले लो, तो सी के अंदर में उससे कुछ बड़ा X Y Z and P ले लो, तो आपको दिख रहा है कि ए के एक्स वाई सेपरेटली यहाँ पे आए हुए, तो थर्ड क्या हो जाएगा हमारा, सही हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं फोर्थ की। तो फोर्थ के अंदर देखो क्या दिया है, उल्टी कंडीशन दी कि A does not subset B, तो A does not subset B, तो ए हम क्या लेंगे, तो कि ए को हम एक्स वाई ले लें, लेकिन वो सबसेट नहीं होना चाहिए बी में, तो दैट्स वाई हम बी को क्या लेंगे, वाई जेड ले रहे। तो कंडीशन सेटिस्फाई कि एक्स आया हुआ नहीं, दैट्स वाई हम बोल सकते कि ये सबसेट नहीं है। दूसरी कंडीशन क्या दी है, तो कि B does not subset C, तो सी बी का सबसेट होना चाहिए नहीं, तो यहाँ पे मैं एक्स वाई ले लो तो भी मैं कंडीशन और पी ले लेता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं। चलो तो भी दूसरी कंडीशन सेटिस्फाई कि बी के जेड मेंबर नहीं है, ठीक है, तो उसका मतलब है कि ए बी इसके अंदर नहीं ना, ऐसा नहीं हो सकता। एक केस में एक कंडीशन गलत हो सकती है तो उसका मतलब वो कंडीशन कैसी होगी, गलत, क्योंकि मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ ए सबसेट ऑफ सी हो सकता है। ये दोनों कंडीशन सही है, फिर भी थर्ड कंडीशन कैसी गलत हुई, एक बार भी गलत होगी उसका मतलब वो गलत ही है, लेकिन सब बार सही हुई तभी सही होगी। चलो बाकी के दो केस नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं।
तो चलो अब ये दोनों केस हमें देखने, ध्यान से देखो तो क्या दिया हुआ है, तो कि फिफ्थ केस जो है उसके अंदर दिया है x belongs to A और A does not subset B, तो x B में आया हुआ होगा। तो कि ध्यान से देखो कि A जो है उसके पास x है और कोई y भी ले लेते कोई दिक्कत नहीं, और B उसका सबसेट नहीं है। ओके, तो B subset नहीं है उसका मतलब कि मुझे x belongs to B, तो कि ऐसा हर बार हो रहा है वैसा पूछ रहा है, तो कि मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ ना y z, तो दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होगी कि x A के अंदर आया हुआ है, A B का सबसेट नहीं है, तो ये बोल रहा है कि B के अंदर x आया हुआ है, तो कि हर बार ऐसा हो जरूरी नहीं, किसी एक केस के लिए जो हमारा केस है उसके लिए गलत हो रहा है मतलब वो क्या है, गलत है। सही होना तो सबके लिए सही होना, गलत तो एक के लिए गलत होगा, काम खत्म है। लास्ट कंडीशन देखो अच्छे से, तो आपको बोला है ए सबसेट ऑफ बी, तो ए के अंदर कुछ भी ले लेते हैं, चलो कि ए के अंदर हमने वाई जेड ले लिया, ओके, बी के अंदर हमने वाई जेड और पी ले लिया। तो अब ये पूछ रहा है कि एक्स अगर बी में नहीं आया हुआ तो एक्स ए में आ सकता है, तो कि ऑब्वियस है कि इसका सबसेट है तो ए में जो होगा वो यहाँ पे होगा, होगा ही होगा। या इसको उल्टा सोचो कि एक्स ए में नहीं है तो एक्स बी में नहीं होगा ना, ओके। तो सीधी सी बात यहाँ पे आपको समझनी थी कि एक्स जो है ए सबसेट ऑफ बी है, एक्स बी में भी नहीं आया हुआ तो एक्स ऑब्वियस है, तो फिर ए में तो आया हुआ होगा ही नहीं, क्योंकि बी में कोई आ सकता है ए में ना हो तो, लेकिन फिर बी में नहीं है तो ए में तो पॉसिबिलिटी हो सकती ही नहीं, क्योंकि सबसेट वाला केस था। तो ये कंडीशन कैसी हो जाएगी, सही हो जाएगी। ओके, नेक्स्ट देखते हैं चलो। ओके ओके ओके, तो ये सारे क्वेश्चन तो सेट वाले पोर्शन में जितना आप डायग्राम से खेलोगे उतना ज़्यादा फायदा होगा। तो देखो क्या करना है, A subset of the B, क्या बोला है, A subset of the B, तो इसकी फिगर कैसी बनेगी ध्यान से देखो कि भाई ए जो है वो बी का सबसेट है, तो ए है और ये क्या हो गया B, A subset of the B हो गया। अब बोला है कि A minus B equal to five, तो A minus B equal to five की बात करें तो उसकी फिगर तो हम ऐसे बनाएंगे, सॉरी ए माइनस बी बोला है ना, तो इसी केस में बन जाएगी। देखो कि अगर मैं ए माइनस बी करूँ तो तो पॉसिबल ही नहीं होगा, क्योंकि ए छोटा है बी बड़ा है, तो ए माइनस बी हो पाएगा नहीं। क्यों पाएगा, तो कि ए माइनस बी का मतलब क्या होगा, A minus A intersection B, और ए इंटरसेक्शन बी हमारे में ए ही आ रहा है, तो ए माइनस ए क्या हो जाएगा फाइव। तो ये कंडीशन भी इसमें अप्लाई हो रही है, दोनों का आंसर सेम ही आ रहा है। ए यूनियन बी, तो अगर मैं इसका यूनियन कर दूँ तो क्या आंसर आएगा, तो कि ऑब्वियस है सबसेट वाला केस है तो बी आंसर आएगा, बड़ा जो है बिग है। और ए इंटरसेक्शन बी करो तो क्या आंसर आएगा, ए ही आएगा।
तो इन चारों का चार का एक ही फिगर में काम हो जाता है। इसका मतलब क्या है, तो कि ये जो भी है चारों की चार कंडीशन इक्विवेलेंट है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम्म, जबरदस्त क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसके लिए हम एग्जाम्पल ले लेते हैं, फिफ्थ कर रहे हैं हम, और बी इसका सबसेट, तो बी के अंदर हमने क्या ले लिया, एक्स वाई जेड। सी कोई अननोन सेट ही है, लेकिन दोनों से बड़ा होना चाहिए तभी माइनस पॉसिबल होगा। तो सी के अंदर हम ले लेते हैं X Y Z and W. तो देखो सी माइनस बी, तो सी और बी में कौन इक्वल है, तो इसका आंसर सिर्फ क्या आएगा, डब्ल्यू। और सी माइनस ए, तो इसके अंदर कौन एक्स वाई कॉमन, तो क्या आएगा जेड और डब्ल्यू। तो अब ये बात सही है ना कि जो सी माइनस बी है मतलब कौन है, डब्ल्यू, वो सबसेट है किसका, सी माइनस ए का। तो बात सही है, सी माइनस ए क्या है, जेड डब्ल्यू, तो कि डब्ल्यू जेड डब्ल्यू के अंदर आया हुआ है। तो ये सब दुनिया का कोई भी एग्जाम्पल आप लोगे तो ये कंडीशन हंड्रेड परसेंट सेटिस्फाई हो जाएगी। चलो अब तो कि सिक्स की बात करते हैं हम। तो सिक्स के अंदर क्या बोला है कि A intersection B and A minus B को साथ लेना है, तो फिगर से ही हम देख लेंगे। देखो ए इंटरसेक्शन बी, तो ए ले लेता हूँ, इसको बी और ए इंटरसेक्शन बी हो जाएगा इतना पोर्शन, ठीक है। यूनियन ए माइनस बी, तो ए में से ए इंटरसेक्शन बी चला गया, तो ए वाला जो पोर्शन है उसको हम क्या बोलेंगे, ए माइनस बी। अब इन दोनों को मैं मर्ज कर दूं तो क्या बन जाएगा, पूरा ए बन जाएगा। तो ऑब्वियस है तो कि इसका आंसर क्या आएगा, तो कि इसका आंसर आ जाएगा ए, ठीक है। और यहाँ पे देखो क्या दिया हुआ है, तो कि ए, दूसरे का आंसर लिखते हैं यहाँ पे फिगर से, ए मतलब ए पूरा हो गया और बी माइनस ए, तो ए का मतलब ए पूरा, ओके, और बी माइनस ए का मतलब है सिर्फ जो इतना पोर्शन है उसको हम क्या बोलेंगे, बी माइनस ए। दोनों को मिला दूं तो फिर क्या बन जाएगा, तो कि ऑब्वियस है दोनों को मिला दूंगा तो क्या बन जाएगा, ए यूनियन बी ही बन जाएगा। दिख रहा है आपको, तो जितना आप फिगर से करोगे उतना आसान रहेगा, फटाफट हो जाएगा। चलो ए भी हमने ऑलरेडी समझ लिया, फिगर से आंसर लाएंगे और सेट की प्रॉपर्टी भी यूज करें तो भी आंसर आ सकता है। कैसे, तो कि ए इसको ओपन कर दे, A union A intersection A union B हो जाएगा। तो ए यूनियन ए क्या होगा, A intersection A union B करना है। तो आपको पता है, हमने प्रॉपर्टी पढ़ी हुई कि ए जो है वो ए यूनियन बी के अंदर आया हुआ है, तो बड़ा को हो जाना आ जाएगा ए यूनियन बी। ऐसे भी देख सकते ए है और ये पूरा जो है वो ए यूनियन बी है, तो ए यूनियन बी के अंदर ए ऑलरेडी होता ही है। Okay simple.
चलो यहाँ पे भी ओपन कर दे तो A intersection A union A intersection B होगा, तो ए इंटरसेक्शन ए ए होगा union A intersection B intersection B. तो आपको ये भी पता है कि ए ए है और इतना पोर्शन क्या होता है, ए इंटरसेक्शन बी होता है, तो ए के अंदर आई आई होता है, तो इसका आंसर क्या आता है, ए ही आता है। ओके चलो, तो ए सबसे इंपॉर्टेंट सम है, इसके अंदर थोड़ा लंबा प्रूफ है तो अच्छे से देखते हैं हम। तो हमें पहले दिया हुआ है A intersection X equal to B intersection X equal to five. Okay, और दूसरी कंडीशन दी हुई है A union X equal to B union X. तो ए की जगह बी हम लिख सकते इंटरसेक्शन यूनियन में, ऐसा सिंपल मतलब होगा। फिर यहाँ पे हिंट दी हुई है तो उसका हम यूज करते हैं। तो A equal to A intersection A, A union X, ऐसा लिख सकते हैं हम। ओके, तो इसको ओपन करते हैं तो क्या होगा, A intersection A union A intersection X हो जाएगा ऐसा। तो ए इंटरसेक्शन ए ए ही हो जाएगा, यूनियन ए की जगह हम बी लिख सकते हैं, तो यहाँ पे हम क्या लिख देंगे, बी इंटरसेक्शन एक्स। ओके, वापस इसको ओपन करते हैं तो क्या होगा, A union B okay intersection A union X. ठीक है, तो हम इसको लिख पाएंगे बी यूनियन ए, कोई प्रॉब्लम नहीं, हमने देखा है सीक्वेंस में कोई प्रॉब्लम आता नहीं है। यहाँ पे इंटरसेक्शन ए की जगह वापस क्या लिख देंगे, बी, तो इसको मैं लिख सकता हूँ बी इंटरसेक्शन एक्स। अब देखो इसमें इतना पोर्शन कॉमन, इतना कॉमन, तो इसको हम कॉमन ले ले, बी यूनियन क्या बोल दे ए, बीच में क्या इंटरसेक्शन, और ये क्या हो गया एक्स। तो फाइनली क्या हो जाएगा, बी यूनियन, वापिस ए की जगह हम क्या लिख देंगे बी, तो ये क्या हो जाएगा बी इंटरसेक्शन एक्स हो जाएगा। तो ए फंडा जो है उसको वापस हम ओपन करेंगे तो क्या होगा, B union B intersection B union X. Okay, तो बी यूनियन बी बी होगा, इंटरसेक्शन क्या हो गया बी यूनियन एक्स। तो वो आंसर हमें ऑलरेडी हिंट में दिया है कि इसके इक्वल हम क्या लिख सकते हैं बी। तो यहाँ से हम बोल सकते हैं कि ए इक्वल टू क्या प्रूव हो जाएगा बी। फिर से देखो कि हमने पहले क्या किया, तो कि हिंट दी थी उसको ओपन किया, फिर ए इंटरसेक्शन एक्स आया वहाँ पे बी रख दिया, फिर तो कि वापस उसको क्या किया तो कि ओपन किया, फिर क्या किया तो कि इसमें भी बी पहले लिख दिया और वापस यही प्रोसेस की ए यूनियन एक्स की जगह पे क्या रख दिया हमने बी, फिर कॉमन ले लिया, फिर क्या किया ए की जगह वापस बी, फिर वापस ओपन किया, फिर क्या किया तो कि उसको सिंप्लीफाई किया तो हमें दूसरी हिंट मिल गई और डायरेक्टली क्या आंसर आ गया बी। ठीक है, चलो नेक्स्ट देखते हैं। तो आपको ऐसा जुगाड़ बैठाना है कि A B C non empty है, उन तीनों में नॉन एम्प्टी सेट है लेकिन तीनों में कुछ भी कॉमन नहीं, तो देख लो हम बना सकते हैं ऐसे कि इसको हम वन टू थ्री ले लें, बी के अंदर हम थ्री फोर फाइव ले लें तो कॉमन तो हो जाएगा, सी के अंदर हम फाइव फोर और वन ले लें। तो अब देखो कि ए इंटरसेक्शन बी करोगे तो क्या आएगा, तो कि थ्री आ जाएगा, बी इंटरसेक्शन सी करोगे तो क्या आएगा, तो कि फाइव और फोर दोनों आ जाएंगे, ओके, और ए इंटरसेक्शन सी करोगे, ठीक है, तो क्या आ जाएगा, तो कि वन आ जाएगा। लेकिन A intersection B intersection C करोगे, ठीक है, तो इन तीनों में कुछ भी कॉमन आएगा नहीं, चेक कर सकते हो आप, तीनों में है ऐसा कोई भी वैल्यू नहीं है, तो ये क्या हो गया फाइव, that's it, okay. चलो तो ये हमारा एनसीईआरटी का लास्ट सम था, ठीक है। तो I think कि एनसीईआरटी का जो फंडा है वो अच्छे से मैंने क्लियर कर दिया है। बहुत सारे जो रिपीट हो रहे थे ऐसे एग्जाम्पल मैंने कवर नहीं किए, वो आप खुद सोल्व कर सकते हो। लेकिन ऑपरेशन सारे एक बार हम फिर से जो सबसे इंपॉर्टेंट पोर्शन है, ठीक है, एक तो सबसेट, तो सबसेट का मतलब क्या है कि ए के सारे मेंबर बी के अंदर होने चाहिए, और दूसरा ऑपरेशन, ऑपरेशन में फर्स्ट यूनियन मतलब मर्ज करना, इंटरसेक्शन मतलब क्या आएगा कॉमन, ए माइनस बी मतलब ए में से दोनों माइनस कर देने हैं हमें, बी माइनस है तो बी में से दोनों माइनस, ऐसे एक्शन से भी आप याद रख सकते हो। फिर बात आती है डिसजॉइंट, तो डिसजॉइंट को क्या याद रखना है कि उन दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं, दोनों सेपरेट है। फिर आता है कॉम्प्लीमेंट, तो कि ए के अलावा जो भी है उसको क्या हम बोलेंगे complement, A dash A C से भी दिखाया जाता है। मॉड्यूल में या जे में ऐसा कोई सिंबल दिया तो कोई घबराने की जरूरत नहीं है कि A dash equal to A raise to C, okay. चलो तो यहाँ तक रखते हैं बच्चों, thank you.